हेलो एरिवान इन टूदेश वीडियो आइम गुएंग तो दू क्वेस्टन नंबर टू अफ एक्सरसाइज 3.3 कोडिनेट जिमेट्री प्लॉट दपॉइंट एक्स कॉमा वाई इन दा फॉल्विंग टेबल ऑन दा प्लें चूजिंग सूटेबल यूनिट्स ऑफ डिस्टें एक्स यक्सी लेना है इस अमें यह दो x आयरे यक्स सीज जिए जो भी पलॉट्टिंग है यह मैं से करूं के कुम सो इसीजू मार्कर से सो डैट इट त Юु आपने सके लाडे पैसिल बाइश से करना है और आगे यह वाइक्सज और यह उपर आएगा y and this is y dash निच्या जाएगा y dash this is origin तो x-axis पे आपको जो points चाहिए वो चाहिए 1 2 3 4 इतने बहुत है this is minus 1 this is minus 2 minus 3 minus 4 और y-axis के उपर आपने minimum 8 तक लेना है 1 2 3 4 5 6 7 and 8 और minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 now listen first is minus 2 comma 8 तो minus 2 कहां पर है यह और 8 कहां है ठीक ऊपर यहां एक dot लगाओगे और dotted line से इसको join कर दो ऐसे this way तो यह जो यह point आया इसको बोलेंगे minus 2 comma 8 right फिर minus 1 comma 7 यह minus 1 है तो minus 1 के उपर 7 यह आएगा आप इसको भी join कर दो minus 1 comma 7 this way you will join इसको भी यहां join करोगे और यह जो point आया इसको लिखोगे minus 1 comma 7 right next point है 0 and minus 1.25 0 तो यह अब सबसे पहले आपको scale लिखनी है क्योंकि आपने यह minus 1.25 कैसे लिखना है scale यह जो one big division है वो 10 small divisions के ब्राबर है इसमें चोटी चोटी 10 small divisions है right तो one small division is equal to 1 upon 10 0.1 unit 0.1 के ब्राबर है एक छोटी सी division जो है वो 0.1 के ब्राबर होगी तो 0 के ओपर minus 1.25 का मतलब है 0 यह minus 1 के बाद जो बिलकुल immediate छोटी सी next division होगी वो होगी minus 1.1 उसके अगले बारी होगी minus 1.2 उसके अगले बारी होगी minus 1.3 तो minus के 1 के बाद जो है वो second division यह third division के पास आपने एक dot लगा देना ऐसे और वहाँ पर लिख देना है 0, minus 1.25 next is 1,3 this is 1 this is 3 तो यह आजाएगा 1,3 ऐसे join करोगे and you will join this here तो यह point बना 1,3 next is 3, minus 1 यह 3 है और यह नीचे को minus 1 है अब आप इसको भी join कर दो ऐसे and join with 3 right तो यह जो point आया इसको बोलेंगे आप 3, minus 1 so this way we have plotted the points right and suitable scale also is written in the graph so I hope you have understood the solution of this question thank you